आज देखते हैं complete guide for buying your backsplash tile. इस वीडियो को देखने के बाद आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन नहीं बचेगा, कौन सी backsplash में टाइल लगाऊं, डैडो के लिए ये टाइल सही है, वो साइड टाइल सही है, कौन सा फिनिश खरीदना चाहिए, किस टाइप की टाइल खरीदना चाहिए, कितने डेप्थ की टाइल खरीदना चाहिए, कौन से ब्रांड की टाइल खरीदना चाहिए। आपको इस वीडियो में सारी चीज़ों के आंसर आपको ज़रूर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले चालू करते हैं जो सबसे प्रेवलेंट यूज backsplash tile है, जो सबसे ज़्यादा इंडियन किचन में यूज़ होती है, that is Subway tiles. ये बहुत अच्छी टाइल्स होती है। इसमें दो टाइप की टाइल आती है, एक होती है इंपोर्टेड और दूसरी होती है जो इंडिया में खुद बनती है। इंपोर्टेड काफ़ी महंगी होती है, इंडियन मेड जो होती है आपको हाफ the price में टाइल मिल जाती है। और इसकी बेस्ट पार्ट क्या होती है, ये दिखती बहुत अच्छी है। इससे अपन बहुत सारे पैटर्न्स बना सकते हैं, हेरिंग बो पैटर्न बना सकते हैं, बॉक्स पैटर्न बना सकते हैं, ब्रिक पैटर्न बना सकते हैं, बहुत सारे अलग-अलग पैटर्न्स भी लग सकती है। Easy to clean, easy to maintain tile है, एकदम सारे कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है, जो बहुत सारे आपको अलग-अलग किचन कैबिनेट के साथ एक्सप्लोर करने मिलता है, वैसे ही अपने backsplash के साथ एक्सप्लोर करने मिल जाता है। Subway टाइल में आपको तीन मेजर साइजेस मिल जाएंगे, जो कि है तीन इंच बाय बारह इंच, दूसरा है आठ इंच बाय आठ इंच, तीसरा है तीन इंच बाय आठ इंच। ये तीनों साइज़ बहुत प्रेवलेंटली यूज़ होते हैं, बट जो सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है वो तीन इंच बाय बारह इंच है, क्योंकि इसमें एक बहुत लॉन्गिट्यूडनल फील होता है और इसके साथ बहुत सारे पैटर्न्स बनाए जा सकते हैं। तो ये साइज़ बहुत ज़्यादा यूज़ होता है अपने किचन्स में और इसी साइज़ में आपको मोस्टली कलर्स भी मिलते हैं, बाकी में भी मिल जाते हैं, बट तीन बाय बारह में आपको ऑलमोस्ट सारे कलर्स जो इसके अवेलेबल है वो मिल जाते हैं। अब इसमें आपकी जो होती है फिनिश ऑप्शंस भी अलग-अलग आते हैं, जैसे आप ये देख रहे हैं ये थोड़ा सा टेक्सचर्ड फिनिश है, अप डाउन इसमें है। इसमें आप देखेंगे, अगर मैं राइट साइड में दिखाऊं तो ये ऐसे शैम्फर्ड फिनिश ऑप्शंस में भी आता है, जो बहुत अच्छा लगता है। अगर ये थोड़ा सा आपको, अ, क्लियर किचन, मॉडर्न किचन बनाना है तो ये शैम्फर्ड फिनिश या एक प्लेन फिनिश आता है वो लगा सकते हैं। अगर आपको कुछ रस्टिक फील में किचन चाहिए तो आप ये ऐसे ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है आपका Fish scale tile बोलते हैं इसको। ये ऐसे फिश के विंग्स के पैटर्न में आती है। इसमें भी बहुत सारे कलर्स हैं, स्पेशली पेस्टल कलर आज के टाइम में अवेलेबल है। बहुत अच्छी लगती है। अगर आपको ट्रेडिशनल फील में अगर अपना किचन बनाना है तो आप ऐसे पैटर्न्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं। बस इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि जो पैटर्न बनेगा वो ऑल टुगेदर एक पैटर्न बने और जो कटिंग हो टाइल की जो टॉप में और बॉटम में वो बहुत अच्छे से हो। अगर कटिंग नहीं अच्छे से हो रही है तो वो अनफिनिश लगेगा, बट अगर कट-, कटिंग अच्छे से हो रही है तो इसे बहुत सारे पेस्टल कलर ऑप्शंस मिलते हैं जो कि बहुत ज़्यादा आपके backsplash को स्टैंड आउट कर देंगे। सो ये एक ही स्टैंडर्ड साइज़ में आता है, अलग-अलग पैटर्न्स है बट स्टैंडर्ड साइज़ में आता है। बहुत ही आपको इंपोर्टेड और इंडियन ऑप्शंस में मिल जाएंगे। इंडियन ऑप्शंस आपके रिलेटिवली चीपर रहेंगे, बट जो आपके इटालियन या फिर स्पेन से इंपोर्टेड ऑप्शंस होते हैं वो बहुत ज़्यादा लग्जूरियस दिखते हैं, उनकी डेप्थ ज़्यादा बेटर होती है।
दूसरा जो सबसे ज़्यादा यूज्ड होने वाला ऑप्शन है जो backsplash टाइल में लगता है वो है ये दो बाय चार टाइल्स। इसमें क्या होता है बेस्ट पार्ट, क्योंकि जो backsplash एरिया होता है वो दो फीट का होता है और इसकी भी हाइट दो फीट होती है, तो ये सबसे ईजिली फिट हो जाता है, सबसे इकोनॉमिकल भी पड़ता है अगर आप अपनी backsplash में लगा रहे हैं तो। प्लस इसमें वेराइटी ऑफ ऑप्शंस मिलते हैं जो आप अपनी कैबिनेट्स और काउंटर टॉप के साथ मैच कर सकते हो। इसमें बस आपको ये ध्यान रखना है कि आप कोशिश कीजिए जितना ग्लॉसी मटेरियल में जाएंगे उतना ज़्यादा ये आपको क्लीनिंग में आसान रहेगा। आज के टाइम में फुल बॉडी टाइल्स में भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है जो आप अपनी backsplash में लगा सकते हैं। दो बाई चार में भी ये ऑप्शंस आ गए हैं। अभी जो आपको मिलेगा ये जीवीटी फिनिश होता है या फिर जैसे उसको बोलते हैं ग्लॉस vitrified फिनिश। इससे क्या होता है, ये सिरेमिक नहीं है तो पोरस नहीं होता, तो बहुत easy to clean and maintain होता है और इसकी जो लेयर्स होती है वो नहीं जाती, तो लॉन्ग रन तक आपको सेम टाइल जैसी आपने ख़रीदे थे वैसी लॉन्ग टर्म तक आपको वैसी ही टाइल दिखने वाली है, मिलने वाली है और मेंटेन करने में आसान पड़ेगी। और two by four tiles almost सारे ब्रांड्स जो अच्छे हैं वो ये साइज़ बनाते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा यूज साइज़ है। इसमें आप सिम्पोलो, वर्मोरा, कजारिया, क्यूटॉन, निक्सियन, जो नेम है, जो भी सारे ब्रांड स्टाइल में अवेलेबल है वो ये दो बाय चार की टाइल ज़रूर बना रहे हैं। अगला साइज़ है जो आप backsplash में यूज़ कर सकते हो, that is thirty two inches by sixty four inches. ये वहाँ यूज़ होता है जैसे कि अगर आपको कोई अपना backsplash का एरिया बड़ा देना है, आप अपना ओपन कैबिनेट जैसा कुछ बना रहे हैं और चिमनी के बॉटम से अपने कैबिनेट को मैच कर रहे हैं, तो चिमनी का बॉटम भी 32 इंचेस में लगता है और ये टाइल का बॉटम भी 32 इंचेस आता है। तो उस समय ये 32 इंचेस की टाइल बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और इसी के जस्ट ऊपर कैबिनेट लग जाता है, तो मेजरली ये उसमें यूज़ होती है। इसमें रिलेटिवली दो बाय चार से आपको कम ऑप्शंस मिलेंगे शेड्स, वेरिएशंस, टेक्सचर के, बट ये भी बहुत अच्छी फिनिश है, बहुत अच्छा साइज़ है जो आप अपने kitchen backsplash के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अपना backsplash एरिया को 24 इंचेस लेने रखने का प्लान कर रहे हैं तब 32 बाय 64 के साइज़ को मत यूज़ कीजिएगा। अगर आप उसको बढ़ाने का प्लान कर रहे हैं तब 32 बाय 64 टाइल को यूज़ कर सकते हैं। या इन केस अगर आप फुल हाइट टाइल में जाना चाह रहे हैं तब 32 बाय 64 बहुत हैंडी आती है। चौथा ऑप्शन उनके लिए है जो बहुत ट्रेडिशनल पसंद करते हैं या फिर moroccan थीम में जाना चाहते हैं। वैसे टेक्सचर्ड ऑप्शंस में अगर आप प्लान कर रहे हैं, कुछ पैटर्न्स देख रहे हैं अपनी backsplash टाइल के लिए, तो ये जो छोटे-छोटे जो टाइल्स के बॉक्सेस जैसे आते हैं, इससे आप बहुत सारे पैटर्न्स बना सकते हैं, बहुत सारे कलर ऑप्शंस में आते हैं। तो इससे क्या होता है, आपका backsplash बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट हो जाता है। अगर आप समझ लीजिए ऑल वाइट किचन में जा रहे हैं बट अपना backsplash में आपको एक्सपेरिमेंट करना है, तब आप ऐसी टाइल को यूज़ करते हैं। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस आते हैं, टेक्सचर ऑप्शंस आते हैं जो बहुत अच्छे होते हैं, प्लस इनके ऑप्शंस के साथ आप अलग-अलग पैटर्न्स भी बना सकते हैं। तो ये टाइल बहुत अच्छी है अगर आप अपने backsplash के साथ प्ले करना चाहते हैं। Plus it is very easy to clean, maintain and also work around. एक बार आप कपड़े से साफ़ कीजिए, गीले कपड़े से, एंड ये पूरा दाग इसमें चले जाएगा। और ये vitrified है तो ये कुछ चीज़ सोखने भी नहीं वाली, आपके कोई दाग को नहीं सोखेगा। जैसे अगर आपका मसाले का दाग पीछे पड़ भी गया तो ये Indian किचन के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है। थोड़े से आपको ज़्यादा कॉस्टली पड़ेंगे इन कंपैरिजन ऑफ दो बाय चार, या फिर अगर आप Subway tiles देख रहे हैं, ये थोड़े से ज़्यादा कॉस्टली पड़ेंगे। ये बहुत imported and Indian made options में आपके पास अवेलेबल है आज के टाइम पे। इन टर्म्स ऑफ साइजेज ये अलग अलग साइजेज में है, तीन बाय तीन इंच, चार बाय चार इंच, प्लस कई कई बड़ी टाइल्स भी आपके पास अवेलेबल है जो आप अपनी backsplash में यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैट और ग्लॉस दोनों ऑप्शन आता है। मैं ग्लॉस ऑप्शन रिकमेंड करता हूँ क्योंकि मैट में आपको मेंटेनेंस थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है। अगर आप कहीं पेंट्री बना रहे हैं या फार्म हाउस किचन बना रहे हैं तब आप मैट ऑप्शंस भी जा सकते हैं। पांचवा ऑप्शन है terrazzo फिनिश। ये बहुत ट्रेंड में है आज के टाइम में, बहुत जल्दी जल्दी मार्केट में वापस आते जा रही है। तो सारे ब्रांड्स इस फिनिश की अलग अलग टाइल्स को मार्केट में वापस लाते जा रहे हैं। पहले ये चिप से बस पॉसिबल था, पर अब टाइल में क्योंकि पॉसिबिलिटी आ गई है इस चीज़ की तो लोग यूज़ कर रहे हैं। इस पर अलग अलग साइजेस मिल जाते हैं। दो बाय चार is the most prevalent size जो आप अपनी backsplash में यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा ग्लॉस भी नहीं होता, बट मेंटेनेंस में उतनी प्रॉब्लम नहीं आती है। एक बार कपड़ा मारेंगे क्लीन हो जाता है। तो बहुत सारे इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल है जो आप अपने किचन के साथ मैच कर सकते हैं। अगर कोई नेचुरल फिनिश या विनियर फिनिश या फिर स्टोन फिनिश किचन में जाने का प्लान करता है तब वो ऐसा कुछ अपने backsplash में पसंद करते हैं। और backsplash क्योंकि बड़ा एरिया नहीं होता तो उस एरिया में आप एक्सपेरिमेंट करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा लाउड भी नहीं लगेगा। तो उसके लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। सारे जो ऑप्शन देखिए वो मोस्टली नाइन एम एम में है, ये भी नाइन एम एम में आपको मिल जाती है। That is very easy and good to use. तो terrazzo फिनिश का जो प्राइस होता है वो सेवेंटी सेवेंटी फाइव रुपीज़ से लेके hundred one hundred twenty rupees square feet तक आता है, depends on brand to brand and model to model. So बहुत सारे ऑप्शंस है, बट ये this is very decent in terms of pricing and also the outcome that we are going to get for our kitchen. Conclude करूँ और आपको बताऊँ मेरी प्रेफरेंस क्या है, आपको अपने backsplash में क्या लगाना चाहिए। तो अगर आपको एक बजट फ्रेंडली ऑप्शन देखना है जो मेंटेनेंस फ्री भी रहे तो टू बाई फोर की आपकी जी वी टी टाइल्स या फिर ग्लॉस टाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। ध्यान रखें vitrified ही ले, सिरेमिक मत ले, वरना वो सिरेमिक पोरस होती है और वो आपके दाग को सोख लेगी और अच्छा नहीं होगा। तो vitrified two by four feet की टाइल्स इकोनॉमिकल भी है, वेरिएशन ऑप्शन भी बहुत सारे हैं, तो कोई भी किचन में अलग अलग टाइप की टाइल्स को अपन पसंद कर सकते हैं। अगर एक्सपेरिमेंटल मोड में है अगर अपन, तो subway tiles is very in in the trend market and a lot of people are experimenting with their patterns and also style. तो subway tiles is my second preference. And then फिर अगर मेरे को बस बाकी सारी चीज़ों को लाइट रखना है और backsplash को हाईलाइट करना है तो जो हमने ट्रेडिशनल छोटी टाइल्स देखी उसको यूज़ कर सकते हैं। वो एक्सपेंसिव है, ये थोड़ा सा मेरे को ड्रॉबैक लगता है, इसलिए मैं उसको ज़्यादा प्रेफर नहीं करूँगा। आप या फिर स्पेसिफिक कोई डिज़ाइन थीम रहेगी उसके लिए। और जो फोर्थ ऑप्शन मेरा रहता है that is आपको थर्टी टू बाई सिक्सटी फोर इंचेस की जो टाइल रहती है उसमें कम वेरिएशन ऑप्शन मिलते हैं, इसलिए बस उन्हीं किचन के लिए जिसमें पूरी कैबिनेट्स ऊपर नहीं है, पूरी टाइल लग रही है, या फिर थर्टी टू इंचेस का मेरे को backsplash लेना है, मैं उसके लिए प्रेफर करता हूँ। तो आप मेरे को कमेंट में ज़रूर बताइए आप अपने backsplash में कौन सी टाइल लगाने वाले हैं, कौन सी साइज़ की टाइल लगाने वाले हैं, और मेरे को वो कमेंट्स पढ़ के बहुत खुशी होगी। और ये मेरे को लगता है ये वीडियो के थ्रू आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल चुके होंगे, और अगर नहीं मिले तो कमेंट में बताइए आपके दिमाग में कौन से क्वेश्चंस है। Will definitely help you out with selection of your backsplash.